sameer wankhede और उनके पिता Dhyandev wankhede को लेकर mumbai highcourt की तरफ से एक अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता है, कुछ टाइम पहले जब sameer wankhede ncb के जोनल डायरेक्टर थे तो उनके ऊपर ncb कोटे से मंत्री nawab malik के द्वारा कई बड़े एलिगेशन लगाए गए थे, जिसके बाद sameer wankhede के पिता ने mumbai highcourt में एक मानहानि का केस जो है nawab malik के खिलाफ में दर्ज करवा दिया था। जिसके बाद mumbai highcourt में जो nawab malik हैं उन्होंने बोला था कि वो जो है sameer wankhede के खिलाफ में आगे से कोई भी टिप्पणी नहीं करेंगे। लेकिन इसके साथ में ही जो nawab malik हैं इन्होंने एक हलफनामा दाखिल किया था, जिसमें उन्होंने बोला था कि पब्लिक को ये जानने का अधिकार है कि कैसे sameer wankhede को मुस्लिम होने के बावजूद भी अवैध रूप से अनुसूचित जाति की श्रेणी में नौकरी मिली और उन्होंने एक सरकारी अधिकारी के रूप में अवैध कार्य किया। के बाद कोर्ट ने भी nawab malik की बात को सुना और उन्होंने sameer wankhede के पिता को बोला था कि nawab malik के द्वारा लगाए गए आरोपों को वो गलत साबित करें और एक दूसरा हलफनामा जो है mumbai highcourt में दाखिल करें। इस पर जो है अभी एक अपडेट आ रही है जहां पर बताया जा रहा है कि आज फिर से इस केस पर सुनवाई हुई हुई थी, लेकिन sameer wankhede के जो पिता हैं Dhyandev wankhede, उन्होंने कोई भी हलफनामा mumbai highcourt में दाखिल नहीं किया। साथ में ही उनके वकील के द्वारा दो हफ्ते का टाइम मांगा गया है कि उनको जो है दो हफ्ते का टाइम दिया जाए इस हलफनामे को दाखिल करने के लिए, उसके बाद ही वो जो है कोई भी हलफनामा दाखिल कर पाएंगे और sameer wankhede को इस पूरे के पूरे केस में बेगुनाह साबित करने के लिए जो भी उनके पास एविडेंस है वो mumbai highcourt के सामने प्रस्तुत करेंगे। जिसके बाद mumbai highcourt ने भी एक बड़ा फैसला लिया है और उन्होंने Dhyandev wankhede को दो हफ्ते का टाइम दिया है। Dhyandev wankhede के द्वारा जो रिक्वेस्ट किया गया था उसको जो है mumbai highcourt ने एक्सेप्ट कर लिया है, उसको मान लिया है और बोला है कि ठीक है, आप दो हफ्ते के अंदर अंदर एक दूसरा हलफनामा दाखिल करो। और अब देखते हैं sameer wankhede के पिता जो है दूसरा हलफनामा जब दाखिल करेंगे तो उसमें उनके द्वारा क्या एविडेंस रखे जाते हैं। आपका क्या ओपिनियन है इस पर, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।